इस गुड मॉनिंग पीपल गुड आफ्टों गडविन कैसे सब लोग होप सो आप सब लोग बहुत वीडिया रहेंगे मैं पता दू मैं भी बहुत अच्छा हूं तो आपको इंटरनेशनल टेक्सेशन वाले पार्ट में ट्रांसफर प्राइसिंग एस वेल आज नॉन रेजिडेंट टेक्सेशन दूनों टॉपिक को मैंने बहुत अच्छे से रिवाइस कर लिया है तो आप लोगों ने भी रिवाइस कर लिया होगा वो लेक्शर दूनों आपको यूट्यव पर मिल चुके है नाउ पुर्स रूल ये बोलता है कि अगर कोई परसन आपकी का रेजिडेंन नहीं है लेकिन आपकी कंट्री में सोर्स है तो उससे जो भी सोर्स है इंकम होती है उस पाफ टैक्स लेगा और नेपाल जो है वो टैक्स लेगा द्यूर्सर पींडिया इसका अउल्टा एक्जम्पल can take one example suppose Ricky Ponting is a resident of Australia वो इंडिया में IPL खिलने के लिए आता है और इंडिया से जो उसको income होती है उस पर tax लगेगा due to the source rule और बेटा वहां Australia में tax लगेगा due to the residence rule अब एक चीज समझना इसमें होता क्या है अगर कोई person एक country का resident है और उसको दोसरी country से income होती है तो दोनों जगेटेक्स लगता है जहां पर soul से हो country जो चोर्स rule नेती और जहां का वह resident है वह resident rule से tax लेती है और इसकी बज़य sé double taxation होता है इस डवल taxation को जूरीडिल डवल टेटेशन बोला जाता है तो मैं country से income हो रहा है वो source rule से tax लेती है और जहां पर वो resident है वो resident सुरूर से tax लेती है मिस एक ही person को एक ही income पर दो country में tax लगता है that is called jurisdictional double taxation अब एक चीज़ समझदा एक होता है economic double taxation economic double taxation क्या होता है कि एक income पे दो अलग-अलग taxation we can take one example suppose क्या हुआ एक foreign company ने dividend दिया तो foreign company ने dividend दिया तो foreign company ने foreign में उस पर DDT भर दिया होगा suppose वहाँ पर DDT का लोई तो DDT वहाँ पर पे कर दिया होगा और अब अपने को foreign company से dividend मिलता है तो अपने हाथ में भी tax लग जाता है यहां पर economic double taxation हो रहा है डिविटेंट इंकम तो यह की है वह company ने भी टेक्स भरा और आप भी टेक्स भर रहे हो अब एक चीज़ समझना नौर्बली जो यह जुरिडिक्शनल डबल टेक्सेशन होता है इसको कैसे अवोइड किया नहीं करेंगे अब यह double taxation avoidance agreement है वो बनाया जाते है और double taxation avoidance agreement में normally relief कैसे दी जाती है उसके दो method होती है one is the tax exemption method one is the tax credit method tax exemption method क्या बोलती है कि एक country tax लेगी और दूसरी country tax नहीं लेगी that is exempt कर देगी that is called tax exemption method tax credit method क्या बोलता है है कि दोनों country tax लेगी लेकिन जो भी source country में tax बढ़ा है resident वाली country उसका credit देगी that is called tax credit method तो मैंने क्या बोला कि double taxation को कैसे avoid किया जाए तो उसके लिए bilateral relief क्या बोलता है कि दो country आपस में मिल बैठके agreement बनाती है that agreement is known as the DTAA इस DTAA बोलो या tax treaty बोलो या tax convention बोलो एक ही बात है तो DTAA बोलो tax treaty बोलो tax convention बोलो एक ही बात है दो country आपस में मिल बैठके और वह agreement बनाती है दो तरह का relief हो सकता है एक tax exemption method और एक tax credit method तक्स exemption method यह बोलता है एक country में tax लगेगा दूसरी में exempt हो जाएगा और credit method यह बोलता है कि जो भी आपने source country में tax बढ़ा है resident कर वाली country है उसका credit देदेगी that is called tax credit method अब एक चीज समझना इंडिया में यह power जो है section 19 ने central government को दे रखा है कि अब central government can enter into the agreement for the avoidance of the double taxation with any foreign country और specified territory located outside इंडिया तो देखो हमारी जो central government मोधी सरकार है वो foreign country के साथ में या specified territory के साथ में agreement कर सकती है अब आप बोलोगे specified territory का मतलब क्या होता है बहुत बार कोई foreign country पूरी नहीं है लेकिन country का कोई part के साथ भी agreement करते है that is called specified territory आपने नाम सुना होगा Macao करके तो Macao is not a country it is a part of the China कर ठीक है so Macao के साथ अगर माल लो Indian government agreement में एंटर किया तो उसको अपन specified territory के साथ में agreement बोलेंगे अब एक और चीज़ समझना sir question ही आता है कि अब यह जब डीटी डबल बनता है तो country के बीच में तो उसमें क्या लिखा हुआ होता है सबसे पहला clause तो obviously ही होता है कि double taxation ना लगना चाहिए दूसरी चीज़ उसमें information sharing के भी clauses होते हैं उसमें information sharing के clauses होते हैं कि जब भी एक country दूसरी country से information मांगी तो दूसरी country उसके साथ share करेगी as well as the tax recovery में एक दूसरे की help करना अगर कोई पैसा खा के दूसरी country भाग गया है और उससे कुछ tax का recovery करना है या asset दूसरी country में located है तो country आ act है 1961 वाला और एक मान लो DT AA का तो question ही आता है इन दोनों provision में से कौन सा जो है वो prevent करेवल करेगा तो देखो normally DT AA के provision है वो specific provision होते हैं but income tax act के provision है वो normal provision होते हैं तो अगर दोनों के बीच में conflict है तो DT AA के provision है वो prevail करेंगे DT AA के provision है वो prevail करेंगे but except the provision of the guard जो गार के provision है उसको छोड़के DT AA के provision है वो prevail करेंगे अब एक और चीज़ समझना अगर मैं assessi के point of view से बोली तो assessi DT AA के provision या income tax act के provision में से जो उसके लिए more beneficial है वो ले सकता है जैसे I can take a example के suppose income tax act में बोला हुआ आपको 10% tax लगेगा DT AA में बोला हुआ है आपको 15% tax लगेगा तो उस case में आपको 10% tax बढ़ना है because income tax act is more beneficial for you अब एक और चीज़ समझना income tax act में मालो 30% लिखा हुआ है और यहाँ पे 15% लिखा हुआ है तो उस case में आपको 15% tax बढ़ना पढ़ेगा because DT AA is more beneficial to you तो मैंने क्या बोला देखो अगर conflict DT AA income tax act में है तो DT AA के provision prevail करेंगे but accept the provision of guard guard के provision ऐसे है जो DT AA को भी override कर जाएंगे but अगर आप assessi के point of view से देखोगे तो income tax और DT AA के provision whichever is more beneficial आपके लिए है वो आपको लेने पढ़ेंगे जो आपके लिए more beneficial है वो वाले आपको लेने पढ़ेंगे लेकिन इसमें एक exception है अगर कोई foreign company है और foreign company के लिए income tax में tax rate ज्यादा लग रही है foreign company के लिए income tax में tax rate ज्यादा लगती है जैसे आपको पता रहेगा foreign company के लिए अपने income tax में 40% की rate से tax लगता है तो tax rate का ज्यादा लगना is never be treated as less favorable मतलब उसके लिए tax rate ज्यादा लगेगी जैसे I can take a example एक foreign company है और foreign company के लिए आपको जैसा पता है कि income tax में tax rate क्या रहती है foreign company के लिए तो मैंने क्या बोला foreign company के लिए tax rate का ज्यादा होना income tax act में कभी भी less favorable नहीं माना जाएगा और उसके लिए 40% tax rate है वो 40% tax rate ही लगेगी तो इसका मतलब सर ए यह हुआ कि foreign company के लिए डिटी डबले लगेगा जो foreign company है उसके लिए डिटी डबले लगेगा लेकिन tax rate purpose के लिए न आपको लेना है अब एक चीज समझना यहां पर क्या हुआ जैसे मालो डिटी डबले बोलता है income tax act बोलता है को उस foreign company के लिए five income taxable होगी मालो one two three four five income taxable होगी बट डिटी डबले बोलता है one two or three income taxable होगी तो taxable तो कितनी होगी three income as per डिटी डबले बट रेट आप कौन सा वाल मतलब बहिया आपको income tax act वाला रेट है वो आपको लेना है अब एक और चीज समझना अगर किसी भी person को डिटी डबले का benefit लेना है कोई नॉन रेजिडेंट और वो इंडिया में आता है और इंडिया से इंकम होता और उसको डिटी डबले का benefit लेना है तो उसको क्या करना पड़ेगी जैसे उसका status क्या है individual HVC company क्या है गर ठीक है उसका pen number अगर इंडिया का है तो वो देना पड़ेगा अगर इंडिया का pen number नहीं है तो उस country का पैन नंबर जिस country का वो resident है वहां का pen number देना पड़ेगा उसकी nationality क्या है वो बतानी पड़ेगी उसके बाद में अग मतलब resident उस country का कितने time के लिए है वो भी उसको यहां पर बताना पड़ेगा उसका address वगेरा दिना पड़ेगा यह सब information देनी पड़ेगी लेकिन अगर यह information already TRC में दे रखी है तो अलग से देने की ज़रुआत नहीं है अब एक चीज़ समझना मैंने आपको क्या बोला कि DT में एंटर होने का power अपनी central government के पास है मोधी सरकार के पास है लेकिन इंडिया की कोई भी specified association foreign की specified association के साथ में agreement में एंटर हो सकती है बट specified association का मतलब ऐसी association से होता है जो किसी भी law में काम करती है जैसे I can take example इंडिया का RBI एक act में काम करती है और Switzerland की bank जहां की national bank है वहां के law मे काम करती है तो इंडिया की RBI और Switzerland की bank है वह भी आपस में agreement कर सकती है लेकिन यह agreement valid तभी होगा जब central government उसको अप्रूव कर देती है तो central government उसको ratify करती है अप्रूड करती है तो उस case में वह क्या होगा agreement है वह agreement आपका जो agreement है वह valid माना जाएगा अब एक चीज समझना कभी क अब किया होता है कि कोई भी अगर word है और वह उस word का meaning अगर dta में दे रखा है जैसे मानलो एक word एक Europa में यूजink में और ट्रटी डबले में दे रखा आ तो उस case में notification के थूरू उसका meaning दिया जा सकता है लेकिन एक चीज समझना अगर notification के थूरू अभी उसको meaning को दिया तो वो meaning तब से applicable होगा जब से वो DTAA in force आया था I can take one example कि suppose India entered into the agreement with the Nepal in 1971 there were one word used in the DTAA but that was not explained in DTAA as well as income tax act suppose in 2020 central government come with the meaning of that particular terms and they notified that meaning through the notification now this term will be at this notification or this definition will be applicable from the date on which the that particular DTAA come into the force means जिस दिन वो DTAA come into force हुआ था उस डिटे जे रेट्रोस्पक्टिवली उसका meaning है वो applicable हो जाएगा उसके बाद एक section होती है 91 के देखो अगर मालो foreign country as specified territory के साथ DTAA है तो तो क्या होगा DTAA के हिसाब से relief मिल जाएगा वैड़ अगर DTAA नहीं है तो उसमें section 91 का एक rebate मिलता है लेकिन यह 91 का rebate तभी मिलता है जब 4 condition satisfied होनी चाहिए पहली condition तो यह होनी चाहिए कि भईया यह rebate जो 91 का चाहिए इंडिया का होना चाहिए दूसरी condition उसको income इंडिया के बाहर से हो रही है उसको इंडिया के बाहर से income हो रही है और बाहर tax लगा है तभी तो double taxation होगा अगर बाहर tax ही नहीं लगा तो तो डबल टेक्सेशन का सवाल ही नहीं होता तो देखो बिटा मैंने क्या बोला कि भाईया सबसे पहली कंडिशन ही है कि वो परसन इंडिया का रेजिदेंट है उसको इंडिया के बाहर से इंकम हो रही है बाहर टेक्स लगा है ठीक है एंड वाईया उस कंट्री के साथ अपना डबल टेक्सेशन अवोइडेंस अग्रीमेंट नहीं है तो उस केस में हम 91 में रिबेट देंगे यह 91 का रिबेट कैसे कैलकुलेट करने का तो देखो अगर परसन रेजिदेंट है तो पूरे वल्ड की इंकम टेक्सेबल होगी पहले आप टोटल इंकम निकाल दो और टोटल ऑढ़र एल्ट और एजॉकेशन सेशन एडने के बात आपको सेक्षिन का ना के रिबेट कैसे लोगे कि जो Schulz लोगे जेज इंडिया का इंडिया का अवरेस टेक्स रेट कैसे निकाल必 जो भी टैक्स पे बलाता इंडिवाइड नेक्स इंकम Linux वह ऑद्रई सोज इंड्र कि भाई आप foreign में कितना tax भरा और foreign के law के इसाब से foreign में कितनी income आपकी accessible थी foreign में कितना tax pay किया और foreign के law के इसाब से foreign में आपकी income कितनी taxable थी वो जो percentage rate आएगा तो इंडिया का average tax rate और foreign का tax rate होता है whichever is lower वाली rate आप लोगे और वो lower वाली rate जो भी double tax income है डबली tax income, जो इंडिया के income निकालते हैं, एंटियाई में जितनी income include हुई है, जो foreign की income है, वो आपकी NTI में include हुई है, उस पे आपको यह rebate है, वो lower वाली rate से मिल जाएगा, तो दिखो, इंडिया का average tax rate और foreign का tax rate, foreign का tax rate means, foreign में टेक्स जितना पें किया डिवाइट भाइट में असेज़्ट निंकम एस पर फॉरेंट टेक्स लॉग कर से कर जो तुम्हारे इंडिया की इंटिया कि इंठम आती है उसी पर आपको यह रिवेट मिलेगा अंडर सेक्शन 91 करके अब एक चीज़ समझना है concept आता है PE जैसे लास्ट टॉपिक में section 9 में अपने देखा था एक concept पड़ा था that is a parma like क्या बोलते business connection वैसा ही DTAAs में concept आता है PE that is permanent establishment permanent establishment का मतलब होता है place of business हो सकता है place of branch हो सकता है Office हो सकता है factory हो सकता है workshop हो सकता है sales outlet हो सकता है warehouse हो सकता है mine औगेरा हो सकता है यह तुमारा क्या होता है PE बनता है अब एक चीज़ समझना अगर कोई person है कोई non resident है उसका आंदिया में इंडिया से कोई business income होता है तो वो business income इंडिया में taxable तभी होता है में source country में तभी taxable होता है जब उसका वहाँ पर P.E. होता है अगर P.E. नहीं है तो वहाँ पर taxable नहीं होता क्योंकि हमेशा दो concept आते हैं एक तो होता है business with foreign country और एक होता है business in foreign country अगर business with foreign country है तो foreign country में आपकी income taxable नहीं होती बट business in foreign country है तो foreign country में आपकी income taxable हो जाएगी we can take one example suppose मैं यहां से मेरे जो books है pen drive है वो में नेपाल सेल करता हूँ नेपाल से बहुत सारे बच्चों के order आते है मेरे पास pen drive books के और मैं नेपाल सेल करता हूँ यहां से courier करता हूँ DT-DC से या FedEx से वो सीधा नेपाल डिलीवर हो जाता है क्या नेपाल में मुझे tax लगेगा answer is no because I am doing business with नेपाल लेकिन मान लो Kathmandu में मैंने अपना center start कर दिया Kathmandu मैं मैंने मेरा center start कर दिया और वो center से ही बच्चों को books भी सेल हो रही है और वहां से पेंट्राइव सेल हो रही है तो मैं business in Nepal कर रहा हूँ अब एक बात बताओ नेपाल में मेरी income taxable होगी answer is yes because मेरा PE जो है वो नेपाल में हो गया तो अगर मेरा PE नेपाल में हो जाता है तो उस नेपाल में income taxable हो जाती है तो ध्यान रखना अगर business with foreign country workers in foreign country है तो foreign country में tax लगेगा और यह business in foreign country का मतलब अगर वहां पर आपका turg사를 कर जहां से आप कर एक ठीक है जो आपके और जहां से आप बिजनस करते हो तो वो तुमारे पी की डेफिनिशन में आ जाएगा अब एक और चीज़ समझता है यह जो पॉइंट दे रखे यह जो पांच-छे पॉइंट दे रखे यह कोई एक्जॉस्टिव डेफिनिशन नहीं है यह इसके अलावा बहुत सारी चीज़ पर्मानेंट था और पर्मानेंट का मतलब ऐसा नहीं सालो साल होना चाहिए तो पर्मानेंट की डेफिनिशन में आ जाएगा और उस पे इंडिया में टेक्स लग गया था अब एक और चीज़ समझना क्वेश्चन यह आता है कि अगर मालो कोई नॉन रेजिदेंट उसका इंडिया में बीपी यूनिट है तो बीपी यूनिट जो है इंडिया में क्या वो पी माना जाएगा मतलब उसको इंडिया से जो बीपी यूनिट से इंकम होती है इंडिया में टेक्स लगेगा बड़ा is the completion this is the basically completion of your topic this is the completion of topic DTAA now next topic is related to the advance ruling advance ruling ka मतलब क्या होता advance management ले लेना अब एक बात समझना अगर मानलो आप कोई transaction करने वाले हो या transaction कर चुके you are going to undertake any transaction or already undertaken any transaction and आप अपनी आपके दिमाग में को question of law है या question of fact आप पता करना चाहते हो आपकी tax liability अगिरा क्या होगी तो उस case में आप authority of advance ruling के पास application कर सकते हो अब question यह आता है who philosophy of advance ruling के लिए क्लेक सन कर सकता है पांच application है Jausta पांच लोग जा सकते हैं पांच लोग authority of advance ruling के पास application कर सकते हैं सबसे पहला कोई भी non-resignment अगर कोई भी वो नौन रेजिडेंट अगर उसके दिमाग में कोई question है question of fact question of law है वो क्या कर सकता है वो transaction जो कर चुका है या करने वाला है उससे related वो authority of advance ruling के पाथ जा सकता है दूसरा अगर कोई resident है वो behalf of the non-resident जाना चाहता है अगर कोई resident on the behalf of the non-resident जैसे I can take one example एक foreign की company है Sam INC, Sam INC के साथ मैं कोई transaction करने वाला हूँ अब मुझे पता करना है Sam INC का इंडिया में tax liability क्या रहेगा मुझे कितना TDS काटना है and all तो उसके लिए मैं भी जा सकता हूँ authority of advance ruling में for the benefit of the non-resident means before determining the tax liability of the non-resident मैंने बोला मैंने पहला कौन जा सकता है पहला कौन जा शकता है non-resident दूसरा कौं जा सकता है resident on behalf of the non-resident तीसरा मैं बोलूँगा अगर कोई भी resident है और वो resident कोई transaction करने जा रहा है कोई transaction करने जा रहा है और वो transaction है वो transaction की value आपकी 100 करोड या उससे ज़्यादा है मिस कोई resident person है वो transaction कर रहा है वो transaction की value जो है वो transaction की value 100 करोड या उससे ज़्यादा है के पास और चौता बिटा अगर कोई भी नोटीफाइड परसन और नोटीफाइड परसन में यहां पे इन्हों ने रेजिडेंट परसन में पी एस यू को नोटीफाइड किया है जो भी पबिक सेक्टर अंडेटेकिंग है वो भी उठोड्न के पास जा सकते तो मैंने क्या बोला पाच लोग ऑथॉरिटी ओफ एडवांस रूलिंग के पास जा सकते हैं यह पता करने के लिए और उउस पर गार तो नहीं लग जाएगा यह पता करने के लिए वो भी authority of advance rolling के पास जा सकते हैं अब एक बाद समझना authority of advance rolling को जब आप application करते हो तो आपको prescribed form में करना पड़ता है और prescribed fees भी लगती है अब fees कित्ती लगती है तो मैं बता दो public sector undertaking करती है तो 10,000 other person कोई भी application करता है और उसका जो transaction का value है वो transaction value up to 100 crore है up to 100 crore है तो fees लगेगा 2 lakh rupees अगर more than 100 crore up to 300 crore है तो fees लगेगा 5 lakh rupees and more than 300 crore का transaction है तो fees लगेगा 10,000 rupees अब एक और चीज़ समझना अगर जब आप application करते हो वो 4 copies में करना पड़ता है quad duplicate आपको application करना पड़ता है आपने authority of advance ruling में अगर application किया आप चाते हो कभी withdraw करना withdraw भी कर सकते हो और withdraw करने का time limit होता है 30 days 30 days के अंदर अंदर आप withdraw कर सकते हो लेकिन एक और चीज़ समझना आप अगर 30 days के बाद भी withdraw करना चाते हो तो कर सकते हो अगर authority of advance ruling को लगता है तो 30 days इसके बाद भी आपको withdraw करने दिया जा सकता है कोई दिकत नहीं है अब एक चीज़ समझना जैसे ही आप authority of advance ruling में application करोगे तो आपका क्या होगा एक copy वो CIT को भेज़ देगा करगे ठीक अब एक चीज़ समझना मैं आपको उससे पहले एक चीज़ बता दू authority of advance ruling में आप तब ही जा सकते हो जब आपका case कहीं पैंडिग नहीं होना चाहिए आपका case है वो ना तो IT authority के पास pending होना चाहिए नहीं वो ITAT के पास pending होना चाहिए नहीं high court के पास और नहीं supreme court के पास miss आपका case कहीं pending नहीं होना चाहिए उस issue को लेखे अगर एक बात बताओ, वो same issue पे case already कहीं pending है, तो भईया वहाँ पे जो judgment आएगा, उससे पता चल जाएगा न, फिर authority of advance ruling के बाद जाने की जरूरत क्या है, तो case कहीं pending नहीं होना चाहिए, लेकिन इसमें एक exception है, that is PSU, PSU के case में, अगर IT authority के पास case pending है, या ITET के पास case pending है, तो authority of advance ruling में जा सकते है, तो यह authority of advance ruling के पास नहीं जा सकते, तो देखो बिटा, मैंने क्या बोला, सबसे पहली condition, authority of advance ruling में जाने के लिए, आपका case कहीं pending नहीं होना चाहिए, लेकिन PSU का case, अगर IT authority, या ITET के पास pending है, तो वो authority of advance ruling में जा सकते, लेकिन high court, supreme court के पास case pending नहीं होन चाहिए अब एक चीज़ समझना जब भी आप authority of advance ruling को application करोगे authority of advance ruling आपकी application को accept भी कर सकता है रिजेक्ट भी कर सकता है लेकिन मैं बता तो तीन cases ऐसे है तीन cases ऐसे है जिसमें आपकी application straight forward reject हो जाएगी मतलब सीधा रिजेक्ट जैसे आपने किसी लड़की को हाय बोला और उसने सीधा ब्लॉक कर दिया बिना जाने कर ठीक है आप कौन हो क्या हो सीधा ब्लॉक मतलब straight forward reject हो जाएगी आपके application कितने case में तीन cases में सबसे पहला case कौन सा बता है तुमको अगर मालनो आपका case already pending है कहां पर IT authority के पास में या फिर IT at high court supreme court के पास या फिर PSU का case high court supreme court के पास pending है तो उसकी application state forward reject हो जाएगी दूसरा अगर आपके application किसी asset की FMV निकलवाने के लिए है आपने application कि प्रॉपर्टी का FMV निकाल के दो ना अब authority of advance ruling का ये काम है कि FMV निकालेंगे तो अगर FMV से related application है सीधा reject करके ठीक है या फिर मानलो आप जो transaction करने वाले हो वो transaction prima facia avoidance of the tax के लिए है मला आप ऐसा जोल वाला कोई transaction करने वाले हो और वो transaction है वो नाइमा फेसिया avoidance of the tax के लिए है तो उस case में आपकी application state forward reject हो जाएंगी लेकिन इस case में भी दो लोगों की नहीं होगी एक तो पब्लिक सेक्टर मैंने यह बोला कि तीन cases में आपकी application है वो सीधा reject हो जाएगी पहला अगर आपका case कहीं पेंडिंग है ठीक है कहीं पर मिस आइटी ऑथोरेटी हाई कोड सुप्रीम कोड आइट कहीं पेंडिंग नहीं होना चाहिए और PSU का case हाई कोड सुप्रीम कोड में पेंडिंग नहीं तो आपकी application admit हो जाएगी कोई दिकत नहीं है ठीक है अब एक बात समझना authority of advance rolling judgment देगी वो कितने टाइम में देगी बता है six months from the date of the receipt of the application from the assessi वला जिस दिन आपने application उनको receipt होता है उसके six month के अंदर-अंदर वो judgment देंगे अब एक और चीज़ समझना यह judgment का copy CIT को भी बेज बेजा जाएगा और CIT PCIT को भी बेजा जाएगा अब एक और चीज समझना आप लोग मैं बता दू जो judgment है ना वो judgment किस-किस पर binding होगा जो भी authority of advance rolling का judgment है वो किस-किस पर binding होगा तो सबसे पहली चीज तो उस assessi पर binding होगा जिसने यह judgment लिया है दूसरी चीज income tax authority पे भी binding और तीसरा मैं बता दूँ वो वाले transaction जिससे related आपने authority of advance ruling से judgment लिया है अब एक और चीज समझना मैंने बोला ITAT पे binding नहीं होगा answer is नहीं होगा ITAT पे binding अब एक बात समझना यह PSU के case में अगर यहाँ पे case pending है PSU के case में बात करूँ तो अगर मालो IT authority यहाँ IT authority और ITAT के पास case pending है तो उस case में आप authority of advance ruling में जाओगे तो authority of advance ruling में गए तो उस case में यह IT authority और ITAT थोड़े time wait करेंगे जब तक authority of advance ruling का judgment नहीं आता means IT authority and ITAT wait करेंगे till the judgment of the authority of advance ruling अब एक बात बता authority of advance ruling का judgment आया वो क्या binding होगा तो मैं बता दू IT authority पे दो binding हो गई IT authority पे तो binding हो गई लेकिन ITAT पे binding नहीं होगा ITAT है वो अलग judgment दे सकता है कोई दिक्कत नहीं है बट IT authority पे obviously वो binding होगा अगर ITAT ने अलग judgment दिया तो ITAT वाला judgment है वो prevail कर जाएगा यहाँ पे कर ठीक है चलो अब एक और चीज़ समझना मैंने बोला authority of advance ruling का जो judgment है वो किस-किस पे binding होगा असेसी पे binding होगा department पे binding होगा up to the level of the CIT और वो वाले transaction जो उसमें मेंशन है वो वाले transaction पे binding होगा अगर आगे जाके law में change हो जाता है fact में change हो जाता है तो वो binding नहीं होगा अब एक और चीज़ समझना exam में बहुत बार यही question पूचते है कि अगर बलराम ने authority of advance ruling का judgment लिया उसका भाई हरी राम है उसके भी transaction similar है क्या उस पर यह applicable होगा answer is no उस पर applicable नहीं होगा क्योंगी पैसे का खर्चा बलराम ने किया है तो बलराम पर applicable होगा अब एक और चीज़ समझना आगे जाके अगर पता चलता है authority of advance ruling को क्या आपने यह judgment fraud करके misrepresentation of facts से लिया तो उस case में उसके पास power है कि वो उसको void ab initio declare कर सकते authority of advance ruling है वो उसको void ab initio declare कर सकता है अब एक चीज़ समझना authority of advance ruling का composition कैसे होता authority इसका main जो office है वो दिल्ली में और इसके मुंबई में एक bench लगती है मुंबई में बैच लगती है और main जो office है वो कहां पे दिल्ली में अब अब आत्यों इसमें चार लोग हो सकते authority of advance ruling में यसे कितने लोग होते है चार एक होता है chairman एक लोता है May exfoli एक है अकाउंट मेंबर और एक होते है रेवेनु मेंबर एन लोजामार मैंने क्या बूला चार लोग लोग डियरम mlमे करके ठीक है रेवेनूulsive एड globalization धारी रेवे चेर्मेन की 67 years, revenue member की 67 years and law member की 67 years मतलब चेर्मेन की 70 और बाकी की 67 highest stage और इनका सबका tenure जो है वो maximum tenure है वो एक बार में 5 साल का हो सकता है, 5 years का हो सकता है, उसके बाद उसको renew किया जा सकता है, अब एक चीज़ समझना qualification क्या होती है, तो चेर्मेन की qualification ये रहेगी, कि या तो वो सुप्रीम कोट का कोई जज रह चुका है, जो चेर्मेन है वो चेर्मेन सुप्रीम कोट का जज रहा है या फिर स्विब जस्टिस रहा है, सीज़ रहा है हाई कोट का, या फिर 7 years तक high court का judge रहा है उसको chairman बनाते है तो chairman किसको बनाते है तो supreme court का कोई judge या फिर high court का cj रहा है या फिर जो seven years तक high court का judge रहा है वो chairman बनेगा white chairman कौन बनेगा पता है white chairman बनेगा जो high court का judge रहा है ठीक है और उसके बाद revenue member कौन बनेगा जो CBEC और CBIC, जो CBEC और CBIC, CBEC या CBDT, so I'm not CBIC और CBEC से ही मैं कर गए, ठीक है, तो CBDT या फिर CBIC का जो member है, वो member तुमारा बनेगा, revenue member, और जो law member किसको बनाएंगे, जो government में additional secretary की position पे है, additional secretary की position जो qualify करता है, उसको बनाएंगे law member, तो मैंने बोला, चार, chairman कौन बनेगा, white chairman कौन बनेगा, law member कौन बनेगा, और law member कौन बनेगा, और revenue member कौन बनेगा, तो देखो, chairman कौन बनेगा, जो supreme court का judge रह चुका है, high court का CJ रहा है, करके ठीक है, या फिर 7 years तक high court का judge रहा है, और बेटा, white chairman कौन बनेगा, जो की high court का judge है, करके ठीक है, revenue member कौ बनेगा जो CBDT CBEC का मेंबर रहा है और law member कौन मनेगा जो additional secretary पोस्ट पे रहा है government of India में तो वो law member बनेगा अब एक और चीज़ समझना यह जो उपर मैंने qualification बताई है यह qualification उन लोगों के लिए है जिनका appointment 25 May 2017 से पहले हो चुका है अगर जिनका appointment 26 May 2017 यह उसके बाद में हुआ है उस date यह उसके बाद में हुआ है तो उनके लिए qualification change हो जाएगी वो qualification क्या है वो finance act 2017 के section 184 में दे रखी है अभी में बताता हूँ वो नए जो अभी appointment हुए है that is 26 May 2017 यह उसके बाद तो उनके लिए qualification क्या रहेगी अभी में बताता हूँ ठीक है चलो अब एक और बात समझना आप जो location कहां पर रहेगा authority of advance ruling का location head office Delhi में है और इसकी benches जाए जितनी वो बना सकते है अब एक चीज समझना हर authority of advance ruling की जो बैंच रहेगी ना उस बैंच में तीन लोग रहेंगे एक तो chairman और white chairman मतलब chairman white chairman मैं से कोई भी एक ठीक है और एक revenue member और एक law member हमेशा तीन लोगों की bench है वो bench सुनवाई करेगी और वो लोग अपना judgment देंगे अब एक चीज समझना अगर chairman की death हो जाती है या resignation हो जाता या अदर्वाइस उसका office खाली हो जाता है Chairman की death हो जाती है Resignation हो जाता है और केसी अदर वज़ाई से उसका office खाली हो जाता है तो जो senior most white chairman रहेगा उट तब तक chairman का कारेबार संबालेगा जब तक की नया chairman में नहीं हो पाता या फिर कोई चेयर्मेन ये वो चुती पे चला जाता है जो चुत्ती पड़ को therapeutics में deserves g जाता है तो उस केस में क्या होगा कि जो senior most wife chairman रहेगा वह chairman का कारेबार सम्भालेगा जब तक की वह chairman वापस अपने office को resume नहीं कर देता अब एक और बात समझना अगर मान लो यहां पर जो appointment 26 में 2017 यह उसके बाद में हुआ है तो उनकी क्या qualification रहेगी तो यहां पर chairman की qualification में change है बाकी किसी में change नहीं है अब chairman की qualification में मैंने आपको वहां पर क्या बताया था कि supreme court का judge हाई-court का cj करके ठीक है या फिर हाई-court का judge for the seven year यह तो as it is यहां पर भी है ठीक है तो वह क्या होना चाहिए यह तो supreme court का judge होना चाहिए करके और qualified is or has been qualified as a cj of the high court या फिर हाई-court का judge होना चाहिए seven years के लिए एक तीसरा point यहां पर extra है कि अगर वो three years के लिए white chairman revenue member या फिर law member रहा है अगर वो three years के लिए white chairman revenue member और law member रहा है वो भी chairman बन सकता है या फिर कोई ऐसा person जिसमें भारी knowledge है किछ चीज का finance का accountancy का management का industry का public affair administration का business का commerce का और उसके पास 25 years या उससे ज़्यादा का experience है 25 years या उससे ज़्यादा का experience है तो उसको भी chairman बना सकते है वाई chairman वही high court का judge रहा हो करके ठीक है revenue member वही तुमारा CBDT और CBEC का कोई member रहा हो या remember जो हो सकता है करके ठीक है या फिर तुमारा law member में कौन रहेगा जो additional secretary की post पे रह सकता है अब एक और चीज समझना इनका tenure क्या रहेगा जैसे वहाँ पे तो मैंने आपको एज क्या बताई थी maximum age और maximum tenure बनाया बताया था अब इन्होंने rules बना के उसको कम किया और rules बना के इन्हों ने क्या बोला कि भाईया सबका maximum tenure है वो three years का रहेगा वहाँ पे tenure five years maximum दे रखाता तो इन्होंने notify किया कि maximum tenure है वो three years का रहेगा त्री years के बाद में वापस reappoint हो सकता है और maximum age को इन्होंने यह बोला कि भाईया chairman का age है वो maximum 70 years का रहेगा white chairman का age 65 years का रहेगा एंड जो भी तुमारे member रहेंगे उनका maximum age है वो 62 years का रहेगा तो बेटा maximum age उदर 70-67 था इन्होंने उसको कम करके rules के थूँ उन्होंने बोला क्योंकि maximum age था उसके नीचे तो वो लाई ही सकते तो इन्होंने नीचे लाया और बोला chairman का 70 years maximum age करके ठीक है white chairman का 65 years और बागी का 62 years रहेगा this is the completion of your topic authority of advance ruling पानी पी लेते हैं और उसके बाद हम equalization लेवी को revise करते हैं yes people तो देखो equalization लेवी यह क्या होता है एक बात समझना ऐसे बहुत सारे non-resident companies है जो इंडिया से पैसा कमारे में इंडिया में टेक्स नहीं बढ़ते जैसे i can take one example कि अगर कोई non-resident है और non-resident is not having P in India मैंने आपको क्या बोला था पता है कि अगर non-resident का इंडिया में P है तो यह business income इंडिया में taxable होगी otherwise नहीं होगी तो non-resident is not having P in India P in India का मतलब होता है इंडिया में जैसे आपने example लेते है example में आपको पता है Facebook Facebook और Instagram से तो सब लोग बड़े वाक्य पैकर ठीक है या फिर मैं बात कर दूँ Google की तो जो Google है Facebook है इनका इंडिया में P है यह नहीं that non-resident they are based in USA they don't have P in India आप बोलोगे Google का office तो है इंडिया में इंडिया में जो office service ना वो preparatory service देता है वो auxiliary service देता है वो कोई main service नहीं देता तो वो पी नहीं है permanent establishment नहीं है आपको मैं बता हूँ आपका Gmail hack हो जाता है तो आप mail करते हो तो आपको reply USA से आता है बहुत हर चीज USA से चलती है USA से हर चीज है वो USA से चलती है तो यह जो Google है फेस्बूक है यह इंडिया में text नहीं भरते है विकॉज इनका PE इंडिया में नहीं है अब एक चीज समझना तो इनको थोड़ा text लगाने के लिए क्या किया पता है हमने एक equalization लेवी concept लाया जो बैप्स के action plan थे जो G20 country और OECD country उन्होंने 15 बैप्स के action plan दिये थे और उसमें सबसे पहला action plan था that is the digital economy और digital economy वाला जो पहला action plan था उसमें उन्होंने पहली पार्ट तो यही बोला था उन्होंने कि आप एक तो क्या करो कि PE की definition को change करो एंड उसके बाद एक significant economic presence बना हो जो अपने business connection में डाला है और उन्होंने उसमें यह भी बोला था कि आप equalization लेवी लगा सकते हो तो हमने क्या किया equalization लेवी लगा है इंडिया is the first country जो जिसने equalization लेवी लगा है अब यह equalization लेवी होता क्या है देखो यह equalization लेवी यह बोलता है कि अगर कोई non-resident non-resident का मतलब यहां पर इससे है that is the facebook not having the P in India उनका इंडिया में P नहीं है यह क्या करता है यह non-resident अगर जो facebook है यह service देता है किसको पता है person resident in India अगर किसी person resident in India को service देता है मैं example के लिए ले लू that is BB virtuals हम लोग जो है BB virtuals that is the Indian resident person है उसको अगर service देता है कौन facebook करके या फिर facebook service देता है किसी दूसरे non-resident को having P in India means having P having P in India means जिसका इंडिया में P है जैसे I can take one example एक बात बताओ go daddy go daddy US based company है लेकिन उनका पी इंडिया में है करके ठीक है तो इंडिया में P है तो go daddy भी तो facebook के थिरू advertisement करवाता है तो देखो बीटा समझना ही कोशिश करना equalization लेवी कब लगता है और इसकी जितनी भी section है equalization लेवी की यह section finance act 2016 की section है यह income tax act की section नहीं है finance act 2016 की section है अब एक बात समझना यह section क्या बोलती है कि अगर कोई non-resident है जिसका इंडिया में PE नहीं है example is a facebook facebook service देता है किसी resident person को that is the bb virtual यहां पर service देता है किसी दूसरे non-resident को जिसका इंडिया में PE है that is the go daddy इसको मैं बोल देता हूँ go daddy कर ठीक है अब एक बात समझना तो अगर facebook इनको service देता है और service में online advertisement service अभी तक सिरफ online advertisement है उसको कोई cover किया है तो इन्होंने बोला कि जो भी facebook रहेगा उस facebook को equalization levy pay करना पड़ेगा at the rate 6% में 6% की rate से equalization levy है वो pay करना पड़ेगा अब एक बात बताओ आपको लगता है कि हम लोग facebook को जाके Mark Zagarbak को जाके और बोल सकते है कि तो 6% equalization लेवी पेकर answer is no हम नहीं बोल सकते हैं तो हम किसको पकड़ते हैं उन दोनों को पकड़ते हैं कि जो भी resident person इंडिया में है या non resident having PE in India वो किसी non-resident advertisement service ले रहे हैं और वो non-resident that is facebook उसका इंडिया में PE नहीं है उसको जब payment करते हैं तो equalization लेवी काटना पड़ेगा at the rate 6% तो यहां पे 6% की rate से वो bb virtual और go daddy जो है वो equalization लेवी facebook का काट के government को जमा करवाएंगे अब एक चीज समझना equalization लेवी तभी लगेगा जब आप किसी non-resident को जो payment कर रहे हैं वो पूरे साल का मिला के 1 lakh से ज़ादा है अब एक चीज समझना लेवी लगेगा अधरवाइस लेवी नहीं लगेगा अब एक और चीज समझना अगर आपने advertisement service ली और वो business and profession के लिए यूज हुई है तो ही equalization लेवी लगेगा अधरवाइस equalization लेवी नहीं लगेगा जैसे माल लो आपने क्या किया facebook पे add दिया आपको पती चाहिए या पतनी चाहिए husband या wife चाहिए कर ठीक है advertisement और 5 lakh facebook पे खर्च कर लिए आपको equalization लेवी नहीं लगेगा ना तो facebook को लगेगा ना आपको लगेगा ultimately equalization लेवी क्यों लगाए क्योंकि जो business में service यूज कर रहे वो business में खर्चेगा deduction भी लेंगे और deduction लेंगे तो profit कम होगा इंडिया में tax कम जाएगा तो इसके लिए इन्हों ने equalization लेवी लगाया तो देखो बीटा equalization लेवी कब लगता है अगर कोई non resident है जिसका इंडिया में पी नहीं है example is facebook वो service देता है किसको देता है service या तो कोई person जो resident इन इंडिया है या फिर कोई दूसरा non resident जिसका इंडिया में पी है उसको अगर service देता है advertisement online advertisement service तो equalization लेवी 6% की rate से लगेगा अब यह equalization लेवी कौन pay करेगा तो pay करना है उस payer को भया उसको काटना है जैसा टीडियस काटते है वैसे तो जो person resident इन इंडिया है या non resident having PE इन इंडिया है वो जब भी किसी non resident जिसका इंडिया में पी नहीं उससे advertisement service लेता है पूरे साल का मिलाग एक लाग से ज्यादा है तो इकुलाइशन लेवी काटना पड़ेगा at the rate 6% कौन सी रेट से काटना पड़ेगा 6% अब एक और जी समझना यह इकुलाइशन लेवी है ना यह पूरे इंडिया पर लगता है except जम्मू एंड कश्मीर जम्मू एंड कश्मीर पर इकुलाइशन लेवी नहीं लगेगा बाकी हर जगह यह इकुलाइशन लेवी है वो लग जाएगा अब एक और जी समझना इकुलाइशन लेवी का कलेक्शन कौन करेगा तो मैंने बोला बीबी वर्चुल हैंस गो डेडी है वो जब फेस्बुक को पेमेंट करेंगे 6% काट के गवर्मेंट को जमा करवाएंगे गवर्मेंट को जमा कब तक करवाना पता है अगले महीने की साथ तारिक तक नेक्स्ट मंथ 7 तक जमा करवाना पड़ेगा इवन मार्च का है तो भी 7 अप्रेल तक ही आपको जमा करवाना पड़ेगा अगर आपने एकुलाइशन लेवी लेट जमा करवाए तो 7 के बाद 8 से आपको क्या होगा 1% पर मंथ और part of the month की rate से आपको interest लग जाएगा तो अगर आपने late जमा करवाए तो 1% पर मंथ और part of the month की rate से आपको क्या लगेगा interest है वो interest लग जाएगा अब एक चीज समझना आपको कुछ penalty लगती है section 171 में कि अगर आपने equalization लेवी नहीं काटा तो suppose आपने equalization लेवी नहीं काटा तो एक तो अपनी जेव से equalization लेवी government को वढ़ना पड़ेगा और जितना equalization लेवी था उसका 100% आपको penalty लग सकता है तो देखो बिटा मैंने क्या बोला suppose if you not deducted the equalization लेवी then you have to pay from your own pocket as well as the 100% of equalization लेवी आपका penalty है वो penalty लग सकता है अब एक बात समझो अगर आपने equalization लेवी काटा बट आप government को पे नहीं कर रहे हो government को पे नहीं कर रहे हो तो क्या होगा पहली चीज़ तो वो लेवी पे करना पड़ेगा और दूसरी चीज़ आपको penalty लगेगी जितने दिन का डीले है एवरी डे का 1,000 रुपिस का penalty लगेगा एवरी डे का 1,000 रुपिस का penalty लगेगा लेकिन यह penalty equalization लेवी के amount से ज़्यादा नहीं हो सकती यह जो penalty है वो penalty आपका equalization लेवी के amount से ज़्यादा नहीं हो सकती अब एक और चीज़ समझना next section 167C बोलती है 167 sorry not C 167 of the finance act 2016 यह बोलती है कि भईया आपको अपना return भी file करना पड़ेगा यहां written facebook फाइल नहीं करेगी यहां written है वो bb virtual या फिर go daddy है उसको अपना return फाइल करना पड़ेगा और return file equalization लेवी का कब तक file करना पड़ेगा पता है जैसे financial year complete हुआ उसके बाद 30th June तक form number one में करना पड़ेगा एक form number one होता है online form होता है वो form में आपको क्या करना पड़ेगा return file करना पड़ेगा अब एक चीज़ समझना अगर लेट हो जाते हो अगर आप लेट हो जाते हो कर गए ठीक है miss return file नहीं कर पाए 30th June तक यहाँ पर return file किया था उसमें कुछ गलती होगी तो क्या belated revise return कर सकते answer is yes यहाँ पर आप belated or revise return कर सकते और belated revise return का time limit रहेगा two years from the end of the financial year in which service was provided तो जैसे service provide की है वो मालो 1920 में की है तो 1920 का end कब होगा 31st March 2020 पहली चीज तो 30th June 2020 तक आपको return file करना है बढ़ अगर आप नहीं कर पाए तो कोई बात नहीं आप यह ओ आपको notice base देता है जैसे वहाँ पर रिया वाला notice था 1421 वाला तो वैसे यहाँ पर notice based के और आप लोगों से यह return मंगवा सकता है अगर आपसे return मंगवा जाता है तो जिस दिन आपको notice मिलता उसके 30 days के अंदर-अंदर आपको return है वो return file करना पड़ेगा अब एक चीज़ समझना जो भी आपका return रहेगा उसकी processing होगी जैसे वहाँ पर intimation आती है वैसे यहाँ पर intimation आएगी बट यह intimation आपको कब तक आएगी पता है intimation has to be issued within one year from the end of the financial year in which return was filed जिस year में आपने return file किया था वो year के end से एक साल के अंदर-अंदर आपको intimation आ जाएगी और उसके साथ-साथ में आपको form no.2 में demand notice आएगा अगर कोई भी तुमारा जाता है तो क्या उसको rectify कर सकते है आंसर इस उसको rectify कर सकते है कर ठीक है लेकिन रेक्टिफिकेशन का time limit यहां पर four years का नहीं है यहां one year का वन year from the end of the financial year in which in which mistake like intimation containing mistake was past जिस year में वो intimation आई थी उस year के end से आपको एक साल के अंदर अंदर आप उसको rectify करवा सकते हो अब एक और चीज समझना आप अगर यह return late इसके जो return था is नबावरता है 30 जून को फाइल नहीं करते हो आप अगर डीटी रिए करते हो तो उसके बाद क्या हो करना पर था ठीट कर था को नोड कर आपको 허락 नहीं किया तो एव्री डे का वह 100 रुपिस का पैनल्टी है वो पैनल्टी लग जाएगा लेकिन यह जो मैंने पैनल्टी यहां पे 171, 172 की बताई यह अगर आपका reasonable cause है तो उस case में क्या होगा reasonable cause है तो उस case में आपका यह माफ हो सकता है उसके बाद मैं एक और चीज़ समझदा अगर जो पैनल्टी आप पे लगाए गई और उससे आप satisfied नहीं हो तो आप अपिल में जा सकते हो पहले CIT अपिल में उसके बाद कहा जाते हो सर टाइम लिमिट क्या रहता है CIT अपिल में वही 30 देज के अंदर अंदर और आइटेट में आपको 60 देज के अंदर अंदर जाना पड़ता है अगर आपने कोई भी गलत statement दिया करके ठीक है आपने गलत statement दिया गलत चीजे अगर आपने फर्णिश की तो उस case में आपको imprisonment में आपको jail भी हो सकती है अगर ठीक है और वो jail है वो आपको रहेगी वो jail भी यह लोग आपको jail में वगएरा भी डाल सकते है ऐसा इसमें दे रखा है करके ठीक है और यह jail है वो three years तक हो सकती है करके ठीक है three years तक आपको jail में डाल सकते maximum अगर आपने कुछ भी ऐसा false statement वगएरा दिया तो अब एक और चीज़ समझना section 40 a 40 का clause number a sub clause 1 b यह आपके income tax act की section है यह section वैसी ही है जैसे आपने पीजी बीवी में section पढ़ा था section 40 का clause a sub clause 1 और sub clause 1 एक ठीक है देखो अगर आपकी यहां पर यह क्या बोला है कि अगर आप non-resident को कुछ भी पे कर रहे हो advertisement के लिए बगएरा और equalization लेवी अगर आपने नहीं काटा सपोज आपने इस साल equalization लेवी नहीं काटा या फिर काटा बट government को जमानी करवाया up to the due date of return filing आपकी due date of return filing तक जमानी करवाया तो advertisement expenditure है न वो 100% disallowed हो जाएगा 100% आपका जो expenditure है advertisement expenditure है वो आपका disallowed हो जाएगा लेकिन अगर मानलो आप subsequent year में काटते हो या फिर इस यह काट लिया था लेकिन due date के बाद में आपने जमा करवाया तो जिस year में फिर वो आप जमा करवाओगे उस year में आपको advertisement का 100% खर्चा है वो अलाव हो जाएगा अब एक चीज समझना अगर मानलो यहां पर बीबी वर्चुल या फिर गो डैडी ने equalization लेवी अल्रेडी काट लिया है और equalization लेवी लग चुका है तो क्या facebook के हाथ में वापस taxable होगा क्या उनके हाथ में equalization लेवी लगे का answer is no वहां पर यह taxable नहीं होगा तो आज मैंने आपको तीन topic complete करवाए एक साथ में फटावट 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 पहला कौंसा डीटी डबले करवाए दूसरा मैंने कौंसा करवाए और तीसरा equalization लेवी यहां पर अपना तीन यह फिर न और और फिर मैंने आपको ट्रांस्वर प्राइजिंग टोटल पाच टॉपिक जो सबसे important topic थे वह मैंने आपको international taxation के पूरे रिवाइस करवा दिये अब एक बात समझना topic तो रिविजन lecture डालूँगा उसमें दो topic डालूँगा एक तो तुमारा TDS TCS वाला घर के ठीक है और एक assessment प्रोसेजर उन दो topic को मैं आपको revise करने वाला हूँ ठीक है चलो आज के लिए इतना बहुत है best of luck for your examination अच्छे से पढ़ाई करो और मैं बता दू international taxation को skip मत करना यह बड़ा जुरूरी था करगे ठीक है आपको revise करवाना मैंने time लिया जैसे lecture number two देखोगे तो डेढ़ गंटे का था यह lecture भी 45 मिनट तक गया ट्रांसफर प्राइजिंग है वो भी सवा देट गंटे का गया मलत टोटल मिला के अगर आप देखोगे तो आपका अप्रोक्स four hours के करीब जो है अप्रोक्स साड़े तीन चार गंटे के करीब international taxation के पांच टॉपिक का रिविजन है कम से कम 6-7 बार सुनो तो आर्राम से चीज़े हैं वो आपके दिमाग में याद रहो जाएगी ठीक है चलो best of luck for your examination और ध्यान रखा करो आज आपको अपना ध्यान रखना चाहिए थैंक्स अलोट पीपल आज के लिए इतना बहुत है